हेलो दोस्तों नमजकार शटोक गॉसिप चैनल में आपका स्वागत हैं आज हम बात करने वाले हैं यस बैंक के सियर प्रैस के latest अपडेट के ऊपर यस बैंक जो हमेशा से मारकेट के स्पोर्ट लाइट में रहता है इसके सियर की क्या हालत है और मारकेट में कौन सी निवज च चल रही है यह सब जानने के लिए वीडियो को अंति तक जरूर देखें तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं कोटक सेकुरिटीज जो एक लीडिंग ब्रोकरेज फॉर्म है और अपने इंवेश्टर को बैलुएबल इंसाइट एंड रिकुमेंडेशन प्रभाइड करती है उ पाटर फोर्ड का रिजल्ट तो बहुत अच्छा आया है बट यस बैंक का रिकॉवरी बहुत सुलो रहने हुआ ली है और जितने भी पोजिटिव आउटकम्स थे वे सब करेंट मार्केट प्राइस में इंक्लिवड होते हुए नजर आ रहे हैं यस बैंक के प्राइस को उपर एक रिपोर्ट आई है जिसमें यह कहा गया है कि यस बैंक का सेर 20 रुपे तक गिर सकता है क्योंकि इसका अभी खाफी एक्सपेंसिव देखने को मिल रहा है एक और नियुज जो यस बैंक से रिलेटर मार्केट में चल रहा है उया है कि कारलेल ग्रूप ने अपना 2% एक ब्लॉक डिल के थुरू बेचा है इसमें हमें डर्ने के जरूरत नहीं है दोस्तों कि जब लॉक डिल होती है तो एक फर्म माल बेचता है तो दूसरा फर्म इसे खरीद लेता है यह माल कभी डिटेल इंवेस्टर को नहीं बेचा जाता यस बैंक के केस में कार्लील गुर तो हम देख सकते हैं कि मार्च क्वार्टर में कम्पनी का प्रोफिट 123 परसेंट बढ़कर 451 क्रूर रुपे हो गया है कम्पनी के नेट इंट्रेस्ट इंकम में भी 2 परसेंट का जंप नजर आ रहा है कम्पनी का टोटल डिपोजिट मार्च क्वार्टर में 22.5 परसेंट से बढ़कर 2.6 लाक क्रूर रुपे हो गया है वही इस क्वार्टर में कासा रेसियो 30.9 परसेंट रहा है इन सभी डाटा को देखकर हम बोल सकते हैं कि कम्पनी का रिजल्ट बहुत ही सांदार आया है जो कि इंडिकेट करता है कि बैंक अपने परफॉर्मेंस में सुधार कर रही है लेकिन साथ ही ICIC सेकुरिटीज और कोटक सेकुरिटीज की सेल रेटिंग भी सामने आई है इस सिचुएशन में इन्वेश्टर्स को सवधान रहना जरूरी है और अपने इन्वेश्टमेंट डिसीजन को केरफॉली करना चाहिए तो चलो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको कोई specific information चाहिए तो इसे comment section में जरूर बताए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे like करे चैनल को subscribe करे ताकि आप हमारे future updates से जूर सके धन्यवाद दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खुद का ध्यान रखिए और सेफ रहिए